Model activity task कक्षा अष्टम श्रेणी का आज हम लोग समाधान करेंगे। देखिए अष्टम श्रेणी का पर्यावरण और विज्ञान है, इसका आज हम लोग समाधान करेंगे। देखिए पहला क्वेश्चन है कि दबाव का एसआई इकाई क्या है। तो देखिए यहाँ पे दबाव का एसआई इकाई न्यूटन, न्यूटन वर्ग मीटर, न्यूटन प्रति वर्ग सेंटीमीटर और डी नंबर देखिए लिखा हुआ है न्यूटन प्रति वर्ग मीटर। तो देखिए ये न्यूटन प्रति वर्ग मीटर होगा, लेकिन आप लोग देखिएगा इसमें कि आप लोग ऐसे टिक ना लगा करके आप लोग क्या कीजिएगा कि इसको वाक्य में लिखने का प्रयास कीजिएगा। मैंने टिक लगा दिया है, तो आप लोग जब फेयर कॉपी में लिखिएगा तो ज़्यादा कोशिश कीजिएगा कि वाक्य में लिखे, जैसे कि दबाव का एसआई इकाई और न्यूटन वर्ग मीटर है तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि ये साइंस, लाइफ साइंस और देखिए जब भी परिवेश और विज्ञान का किया जाता है तो इसमें वाक्य में उत्तर दिया जाता है। तो मैंने टिक लगा दिया है, आप लोग लिखते समय ये ध्यान रखिएगा कि वाक्य में लिखें। दूसरा दूसरा क्वेश्चन देखिए 1.2 का है, समभारिक तत्व के लिए जो विकल्प सही है वह यह है कि उनके पास है। देखिए तो इसमें से होगा पहला ऑप्शन एक समान द्रव्यमान वाले। तो उसके बाद देखिए चलते हैं 1.3 में, कोशिका कोशिका के अंग जिसमें वृद्धि कोशिका को नष्ट करने के लिए विभिन्न एंजाइम होते हैं। देखिए इसमें होता क्या है कि कोशिका स्वयं को ही नष्ट करने लगता है, तो ऐसे कोशिकाओं का पूछा है। तो इसमें देखिए आप लोग लाइसोजोम, लाइसोसोम, सोम और लाइसोजोम लिखा रहता है, तो इसमें बड़ा कंफ्यूजन है। तो अगर ऐसा देखिएगा तो आप लोग लाइसोसोम और लाइसोजोम रहेगा तो दोनों में टिक लगा सकते हैं। तो इसमें लाइसोसोम लिखा हुआ है तो लाइसोसोम में लिखाइएगा लिखिएगा। उसके बाद देखिए दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि एक किलोग्राम मात्रा के किसी वस्तु को पृथ्वी कितना बल से आकर्षित करता है। देखिए कितना बल से आकर्षित करता है तो 9.8 न्यूटन बल से आकर्षित करता है, मैंने लिख दिया है। तो आप लोग इसको भी वाक्य में लिखिएगा कि एक किलोग्राम मात्रा की किसी वस्तु को पृथ्वी 9.8 न्यूटन बल से आकर्षित करता है। तो देखिए उसके बाद दूसरा, तनु अम्ल के रासायनिक प्रतिक्रिया कर हाइड्रोजन गैस मुक्त करने की प्रवृत्ति के घटना क्रम के अनुसार कुछ तत्व को सजाया गया। देखिए यहाँ पे सजा दिया गया है, और जैसे दिया हुआ N A F E H C U A U. जानकारी के इस अंश से यहाँ दी गई धातुओं में सबसे अधिक विद्युत धनात्मक धातु की पहचान करें। तो इसमें पहचान करें, देखिए मैंने थोड़ा सा कर दिया है तो इसको देख लीजिएगा तब आंसर लिखिएगा। देखिए मैंने ऐसे किया है, आप लोग भी लिख दीजिएगा K N A C A M G A L, ये सबका नियम है, ये धातु का नाम है, तो आप लोग भी लिख दीजिएगा सक्रिय अधिक, आ, सबसे अधिक सक्रियता और सबसे कम सक्रियता। तो इसमें देखिए हम लोग को वो लिखना है आंसर, तो एन ए लिख दीजिएगा, उसके बाद वाक्य बना दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर 2.3 की ओर बढ़ते हैं। देखिए इसमें लिखा हुआ है रेटिना में वह कौन सी कोशिका मौजूद है जो हल्की रोशनी में देखने में मदद करती है। देखिए इसमें से कौन सा है जिसको क्या कहते हैं वो हम लोग को अंधेरे में या तो बोलिए कि हल्की रोशनी में भी थोड़ा सा भी प्रकाश हो उसमें देखने में मदद करती है, तो वो होता है सलाह को, कोशिका। सलाह कोशिका ही कहते हैं। तो ये सलाह कोशिका क्या करती है कि हम लोग को अंधेरे में देखने में मदद करती है। तो उसके बाद देखिए लिखा हुआ है थ्री नंबर, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक या दो वाक्यों में दे। देखिए इसका है जो आंसर एक या दो वाक्यों में देना है। थ्री पॉइंट वन का क्वेश्चन देखिए लिखा हुआ है, कूलम्ब के नियम का गणितीय रूप लिखिए और उसमें आने वाली राशि के का एसआई इकाई लिखिए। देखिए पहले सर्वप्रथम हम लोग इसके बारे में लिखेंगे, तो मैंने लिख दिया आइंस्टाइन द कूलस ने एक सूत्र का आविष्कार किया, सूत्र के नीचे लिखे गए हैं। तो मैंने सूत्र को लिख दिया है, उसके बारे में आप लोग फिर थोड़ा सा लिख दीजिएगा। इस गणितीय सूत्र के बारे में आप लोग को समझाना समझाना पड़ेगा, तो मैंने समझा दिया है, इस प्रकार आप लोग भी समझा दीजिएगा। देखिए अंत में वर्ग मीटर लिखना जरूरी है, तो आप लोग भी एक कूलम या एक वर्ग मीटर एवं अधिक मापने की इकाई वन कूलम लिख दीजिएगा। उसके बाद देखिए 3.2 क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। देखिए 3.2 में लिखा हुआ है कि अत्यधिक शुष्क और ठंडे वातावरण में रहने वाले जंतुओं में कौन कौन से विशेष लक्षण दिखाई पड़ते हैं। तो इसमें देखिए ठंडे प्रदेश में रहने वाले जीवों की विशेषता होती है कि उनमें देखिए अधिक मात्रा में रोम होता है, तो वो क्योंकि उनको ठंड से बचनी होती है तो इसीलिए उसके शरीर में रोम होता है। तो मैंने लिखा है देखिए अत्यधिक शुष्क और ठंडे वातावरण में रहने वाले जीव जंतु की निम्न विशेषता दिखाई देती है। जो निम्न है देखिए ये लोग गड्ढे में भोजन छिपा कर रखते हैं। देखिए वहाँ पर ठंड ठंड पड़ती है इसलिए वहाँ भोजन जल्दी खराब नहीं होता, तो ये लोग गड्ढे में भोजन को छुपा कर रख देते हैं। यहाँ रहने वाले जीव गर्मियों में बच्चे को जन्म देते हैं क्योंकि उनके पास गर्मियों में पर्याप्त मात्रा में भोजन नहीं होता है, इसलिए लोग क्या करते हैं कि ठंडे में बच्चे बच्चे जन्म देते हैं ताकि उनको ज़्यादा दिक्कत ना हो। इसके शरीर शरीर में रोएदार होते हैं, मतलब रोएदार आप लिख सकते हैं, रोआ अधिक मात्रा में होती है क्योंकि इनको ठंड से बचना होता है, तो इसीलिए इनके शरीरों में क्या होता है, रोआ अधिक से अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। तो उसके बाद देखिए फोर में क्वेश्चन नंबर फोर में जाते हैं, तो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर तीन चार वाक्यों में दीजिए। देखिए मीथेन, पानी, अमोनिया के अणुओं की प्रारंभिक संरचना बनाए जिसमें परमाणु संयोजक बंध आ, बनते हो। तो इसमें देखिए आप लोग ज़्यादा लंबा नहीं करके ओनली इसका आंसर लिख दीजिएगा।
देखिए मैंने पहले एक चार्ट में बना दिया है, तो ये चार्ट आप लोग भी बना सकते हैं, चार्ट बना दीजिएगा, सुविधा रहेगा। उसके बाद देखिए सर्वप्रथम मैंने जल का कर दिया है H2O, फिर मीथेन का किया है, अमोनिया का किया है। इस प्रकार आप लोग चित्र बना दीजिएगा तो हो जाएगा। उसके बाद देखिए 4.2 की ओर हम लोग बढ़ते हैं। देखिए एंडोप्लाज्मा रेटिकुलम की संरचना और कार्य का उल्लेख करें। तो देखिए संरचना और कार्य का उल्लेख करना है तो मैंने क्या किया है, संरचना और का, आ, कार्य के बारे में लिख दिया है। तो ये प्लाज्मा झिल्ली से उत्पन्न होती है और न्यूक्लियस झिल्ली तक फैली रहती है। इनका आकार उनके झिल्ली से घिरे हुए नल की तरफ होता है। ये साइटोप्लाज्मा को कुछ अपूर्ण प्रकोष्ठ में विभाजित करते हैं। किसी किसी पर्दे के बाहर प्रोटीन संश्लेषणकारी राइबोसोम रहते हैं, इसलिए ये खुरदरे दिखाई देते हैं। किसी भी झिल्ली के बाहर राइबो राइबोसोम के नहीं रहने पर संतृष्ट दिखाई देती है। विभिन्न कोशिका वस्तु प्रोटीन और लिपिड संश्लेषित परिवहन और संचय में अनुघार हिस्सा लेता है। तो इतना ही लिखना पर्याप्त है।